वेल्कम टिश्टोन डिक्टेशन, डिक्टेशन पान सिकन बाई शुरू हुगा। रेडी स्टार्ट। सुख और दुख मानव जीवन का अनिवार्य हिस्सा हैं। पर कभी-कभी हम खुद दुख के उत्स बन जाते हैं। परिजनों की मृत्यू का दुख या धन्धा मंदा होना जीवन की नियमितता हैं। प्रतिक व्यक्ति के जीवन में यह घड़ी आती रहती हैं। इसे जीवन के मोड की तरह ग्रहन करना चाहिएं। जब मनुष भौतिक सुखों की गिरफ्त में आकर दुखी होने लगता है। तो यह उसका अपना गढ़ा हुआ दुख होता है। बिजली चली गई। पानी नहीं आया। गैस का सिलेंडर रीत गया। अगर यह सब दुख हैं तो यकीन मानिये फिर जिन्दगी में सुख है ही नहीं। पैराचेंज आधुनिक सभ्यता में एक जुमला खूब उच्छाला जाता है। ट्रेजडी हो गई विराम। कपड़ों पर प्रेस नहीं हो पाई तो ट्रेजडी हो गई विराम। राह चलते किसी वाहन ने कपड़ों पर छीटे मार दिये तो ट्रेजडी हो गई। ट्रेजडी इतना हलका शब्द नहीं है विराम। अगर सचमुच किसी दिन ट्रेजडी हो गई तो उसे आप क्या कहेंगे पैराचेंज। दरसल हम अपने सुख का घेरा अपने आप खींचते हैं विराम। छोटी सी त्रिज्या लेकर वृत खींच लिया फिर मान लेते हैं कि इस वृत के अंदर सुख है और इस वृत के बाहर दुख विराम। हमें लगता है कि बिजली का न आना वृत से बाहर है विराम। मौसम का खराब होना वृत से बाहर है विराम। गाड़ी का समय पर न चलना वृत से बाहर है विराम। ऐसे में मन अशांत हो जाता है विराम। यह अशांती कृतिम होती है विराम। सुक के वृत को यदि बड़ी त्रिज्या लेकर खींचा जाए तो मन की अशांती से बचा जा सकता है विराम। मौसम के खराब होने से लेकर हमारी भौतिक आवशक्ताओं में व्यवधान भी उस वृत के अंदर होने चाहिए विराम। यदि ऐसा करने में मनुस्य सफल हो जाता है तो अशांती के कई कारण खुद बखुद समाप्त हो जाएंगे विराम। ऐसा होने पर मन में कलेश नहीं होगा और अनावस्यक क्रोध से बचा जा सकता है विराम। याद कीजिए पुरवजों को उनके लिए दो वक्त की सम्मान जनक रोटी और एस एसी विहीन गहरी नींद ही सुख की वजह थी। तो आज ही सुख के वरित को बड़ा बनाईए स्टॉप।